नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों SSC CHSL के 10 मार्च के फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है और मैक्सिमम रियल क्वेश्चन भी मिल चुके हैं, तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो के एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून दिया गया है, तो आपको बता दें कि यह 10वीं अनुसूची में दिया गया है। आपको देखिए आने वाले शिफ्टों के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि भारतीय संविधान की सभी अनुसूचियां, तो एक 12 अनुसूचियां कुल हमारे भारतीय संविधान में है। पहली अनुसूची में देश और 28 राज्यों का उल्लेख है। दूसरी अनुसूची में वेतन, भत्ते और पेंशन का उल्लेख है। तीसरी अनुसूची में शपथ संबंधी उल्लेख है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा की सीटों का उल्लेख है। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन का उल्लेख है। छठी अनुसूची में असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम का जनजाति प्रशासन है। सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा है। आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है। नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार संबंधी है। दसवीं अनुसूची में दल बदल संबंधी प्रावधान है। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों का प्रावधान है और बारहवीं अनुसूची में नगर निकायों का प्रावधान है। तो ये कुल 12 अनुसूचियां हैं दोस्तों, एक बार आप इसे जरूर देख लीजिएगा, आने वाले शिफ्टों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि जबलपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है। देखिए नदियों के किनारे स्थित शहर पूछा है, तो यह जबलपुर जो है वो नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट शहर लिए हैं, कौन-कौन सी नदी किनारे हैं तो देख लेते हैं। उज्जैन जैसे शिप्रा नदी के किनारे है, सूरत ताप्ती नदी के, कटक महानदी, संबलपुर महानदी, अहमदाबाद साबरमती नदी, डिब्रूगढ़ ब्रह्मपुत्र नदी, अयोध्या सरयू नदी, हरिद्वार गंगा नदी, श्रीनगर झेलम नदी, कोटा चंबल नदी, जमशेदपुर स्वर्णरेखा नदी, लखनऊ गोमती नदी, कानपुर गंगा नदी, कन्नौज गंगा नदी, श्रीरंगपट्टनम कावेरी नदी, बद्रीनाथ अलकनंदा नदी, जौनपुर गोमती नदी, मथुरा यमुना नदी। अगला जो क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि यूआरएल का पूर्ण रूप क्या होता है, तो इसका देखिए पूरा नाम हो जाता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। आपको बता दें कि यूआरएल का जो पूर्ण रूप होता है वह इसका उपयोग वर्ल्ड वाइड वेब पर पते को निर्दिष्ट करने के लिए किया जाता है और एक यूआरएल वेब से जुड़े किसी भी संसाधन के लिए मूलभूत नेटवर्क पहचान है। देखिए दोस्तों फुल फॉर्म से हर शिफ्ट में एक दो क्वेश्चन आ रहा है, तो यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म ले लिए हैं, तो आप इसको एक बार जरूर देख लीजिएगा। जैसे यूपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है, सारा का, एसएमपीएस का, यूआरएल का, डीवीडी, सीआरटी, एसएपी, पीएनजी, यूएसबी, जीपीयू, वीपीएन, कुछ इंपॉर्टेंट लिए हैं, आप इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि 2022 में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन बने हैं, तो यह शहबाज शरीफ बने हैं। अगर बात करें इससे पहले कौन थे, तो इमरान खान यहाँ के प्रधानमंत्री थे।
अगला क्वेश्चन, मोहिनी अट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? देखिए शास्त्रीय नृत्य से भी एक क्वेश्चन जरूर आ रहा है। तो मोहिनी अट्टम जो है दोस्तों वो केरल राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। देखिए कुल आठ शास्त्रीय नृत्य है भारत के, कौन कौन से मैं आपको बता देता हूँ। भरतनाट्यम, कथक, कथकली, कुचिपुड़ी, मणिपुरी, मोहिनी अट्टम, ओडिसी और सत्रिया। अगला क्वेश्चन, चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते थे? देखिए कल के शिफ्ट में मैं बताया था मैंने फर्स्ट शिफ्ट में कि जो खेलो इंडिया यूथ गेम है इससे डेली एक क्वेश्चन जरूर आएगा और पदक से संबंधित पूछेगा। देखिए आज पूछ लिया चौथा खेलो इंडिया में हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते थे, तो एक सौ सैंतीस पदक जीता था जो पहले स्थान पर था। ये जो चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ था दो हज़ार इक्कीस में होना था, लेकिन कोविड की वजह से यह दो हज़ार बाईस में इसका आयोजन हुआ था और हरियाणा इसमें प्रथम स्थान थी जिसने कुल एक सौ सैंतीस पदक जीते थे। महाराष्ट्र ने एक सौ पच्चीस पदक जीतकर दूसरा स्थान और तीसरा स्थान कर्नाटक ने सड़सठ पदक जीता था। बात करते हैं दोस्तों दो हज़ार तेईस में जो यूथ गेम हुआ है वो कहाँ पर हुआ है, तो यह मध्य प्रदेश में हुआ है और इसमें प्रथम स्थान पर महाराष्ट्र है और दूसरे स्थान पर हरियाणा है। अगला क्वेश्चन, फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अर्जेंटीना। आपको बता दें कि फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर हुआ था पूछ सकता है, तो यह कतर में आयोजन इसका हुआ था। इसमें विजेता अर्जेंटीना थी जिसने तीसरी बार यह पुरस्कार जीता है और उप विजेता की बात करें तो फ्रांस उप विजेता थी और तीसरा स्थान क्रोएशिया था जो कि मोरक्को को पराजित करके तीसरा स्थान प्राप्त किया था। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि एक मोमबत्ती की लौ के सबसे बाहरी क्षेत्र का रंग होता है, तो आपको बता दें तो जो सबसे बाहरी रंग होता है वो नीला होता है। आपको बता दें दोस्तों कि जो एक मोमबत्ती होती है उसके लौ को तीन क्षेत्रों में बांटा गया है और प्रत्येक क्षेत्र में तापमान भिन्न होता है और प्रत्येक क्षेत्र का एक विशिष्ट रंग होता है जो प्रत्येक क्षेत्र में तापमान निर्धारित करने में हमारी सहायता करता है। सबसे बाहरी की बात करें दोस्तों तो उसका रंग नीला होता है और मध्य क्षेत्र का रंग पीला होता है और अंतरम यानी अंतिम क्षेत्र का रंग गहरा काला होता है। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं। एक क्वेश्चन पूछा था कि पांड्य की राजधानी क्या है, तो देखिए पांड्य की राजधानी मदुरै है। देखिए कल भी एक क्वेश्चन ऐसे ही पूछा था राजधानियों संबंधित, तो यहाँ पे मैंने कुछ प्रमुख राजवंश हैं और उनकी राजधानियां हैं, तो आप इसे एक बार जरूर देख लीजिए। जैसे कि शिशुनाग वंश की बात करें दोस्तों तो इसकी राजधानी वैशाली थी। नंद वंश की पाटलिपुत्र, हर्यक वंश की राजगृह, सातवाहन वंश की प्रतिष्ठान और हुण वंश की सियालकोट, गहड़वाल वंश की कन्नौज, गुर्जर प्रतिहार वंश की कन्नौज, राष्ट्रकूट वंश की मान्यखेत, पांड्य वंश की मदुरै, यादव वंश की देवगिरी, कलचुरी वंश की त्रिपुरी, होयसल वंश की द्वार समुद्रम, सालू वंश की विजयनगर, सरकी वंश की जौनपुर और बहमनी वंश की गुलबर्गा। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बार इसको जरूर देख लीजिएगा क्योंकि इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आ रहे हैं।
एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि व्यास सम्मान 2021 का पुरस्कार किसे मिला है? तो आपको बता दें कि डॉक्टर असगर वजाहत को, ये जो है इनको बिरला फाउंडेशन ने वर्ष 2021 का व्यास सम्मान प्रख्यात उपन्यासकार नाटककार असगर वजाहत को उनके नाटक महाबली को प्रदान करने की घोषणा की है। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप का खिताब किस देश ने जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका। और दोस्तों बात करें उपविजेता की तो चीन उपविजेता था, यानी चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका में फाइनल का आयोजन हुआ था जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका विजेता और चीन उपविजेता थी। देखिए यहाँ पे मैंने स्पोर्ट्स इवेंट लिए हैं कुछ जो कि 2022-23 मतलब होने वाले हैं। तो जैसे समर ओलंपिक गेम्स 2024 का आयोजन पेरिस फ्रांस में होगा। विंटर ओलंपिक गेम 2026 का आयोजन इटली में, फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कतर में हो चुका है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2022-23 का आयोजन इंडिया में, जो कि कल पूछा गया था। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2027 का आयोजन साउथ अफ्रीका में होगा। इसी तरह का ICC women ODI cricket world cup 2025 का आयोजन इंडिया में होगा। इसी तरह एबा वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन तुर्की उज्बेकिस्तान में होगा और वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2025 का आयोजन ओसाका जापान में होगा। इसी तरह आप देख लीजिएगा, पूरा पूरा इंपॉर्टेंट है आने वाले शिफ्टों में। एक क्वेश्चन पूछा है दोस्तों कि प्रशांत महासागर का सबसे गहरा गर्त का नाम क्या है? तो इसका नाम है मेरियाना गर्त। आपको बता दें मेरियाना गर्त जो कि पश्चिमी प्रशांत महासागर में मारियाना द्वीप समूह से लगभग 200 किलोमीटर पूर्व में स्थित है और यह दुनिया की सबसे गहरी प्राकृतिक खाई है और यह पानी में पृथ्वी का सबसे गहरा बिंदु है और मेरियाना गर्त की गहराई 11 किलोमीटर है। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि आईपीएल के 15वें सीजन के प्लेऑफ में किस टीम ने क्वालिफाई नहीं किया था? तो आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस ने क्वालिफाई नहीं किया था। चार टीमें जिसकी Gujarat Titans, Rajasthan Royals, Lucknow Super Giant और रॉयल चैलेंजर बैंगलोर, चारों टीमों ने प्लेऑफ में ये क्वालिफाई किया था, लेकिन मुंबई इंडियंस ने क्वालिफाई नहीं किया था। और जो 15वां आईपीएल हुआ था उसका फाइनल मुकाबला गुजरात टाइटन और राजस्थान रॉयल्स के बीच हुआ था। गुजरात टाइटन विजेता थी और राजस्थान रॉयल्स उप विजेता थी। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि इनमें से कौन सा समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं आता है। देखिए इसके ऑप्शन मुझे नहीं मिल पाए हैं, तो यहाँ पे मैंने कुछ ले लिए हैं पॉइंट जो कि समवर्ती सूची, संघ सूची, राज्य सूची, तीनों सूचियों के अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट है। जैसे कि डिफेंस, तो बात करें तो यूनियन लिस्ट के अंतर्गत आता है, रेलवे यूनियन लिस्ट के अंतर्गत आता है यानी संघ सूची के अंतर्गत, public health and sanitation state list राज्य सूची के अंतर्गत आता है, बैंकिंग यूनियन लिस्ट के अंतर्गत, फॉरेस्ट कॉन्करेंट लिस्ट यानी समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, ट्रेड यूनियन इंडस्ट्रियल और लेबोरेटरी डिस्पेचर कॉन्करेंट लिस्ट के अंतर्गत, industries state list, economic and social planning ये भी concurrent list, education concurrent list, bankrupt and insolvency concurrent list, betting and gambling state list और फिशरिंग स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आता है।
एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की नोडल एजेंसी कौन सी है, तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण। बता दें कि आयुष्मान भारत जो कि डिजिटल मिशन की एक अपनी प्रमुख योजना के तहत राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने एक सार्वजनिक डैशबोर्ड लॉन्च किया है और इसमें राज्य स्तर पर मिशन की प्रगति की जानकारी उपलब्ध है। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि कथक किस क्षेत्र का शास्त्रीय नृत्य है, तो यह उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। बता दें कि जो कथक है उत्तर भारतीय नृत्य है और उत्तर प्रदेश राज्य में उत्पन्न हुआ था और कथक शब्द कथा से आया है जिसका अर्थ कहानी है और शंभू महाराज जो कि प्रसिद्ध कथक नर्तकों में से एक हैं। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आज का? अगर आपको वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।